नमस्कार आप देख रहे हैं दोड़दाशन किसांग मैं हूँ मोनालिसा, स्वागत है आपका दोड़दाशन किसांग के खास कारीक्रम वात समबात में किसांग प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी के नित्रित्व वाली सरकार की सरवोच प्रात्मिक्ताओं में उनके पहले कारेकाल में तो थे ही दूसरे कारेकाल में भी है उनके मंत्री मंडल में अपनी पहली ही बैठर किसानों के नाम कर दी किसानों को पेंशन देने के साथ ही किसान सम्मान निधी का दाइरा बढ़ा कर उसमें देश के सब ही किसानों को शामिल कर दिया गया यानि देश के 14.5 करोड किसानों पहले से 2 करोड ज्यादा को साल में 6,000 रुपए की सम्मान निधी मिलेगी और इस सम्मान पर सरकार के खजाने से हर साल 87,217 करोड रुपए से ज्यादा खर्श होंगे पहले फरवरी 2019 को सम्मान निधी की घोशना हुई थी और महस 24 दिनों में इसे लागू भी कर दिया गया था पहले जिनके खेट 2 हेक्टेर या उसे कम हैं वे ही इस सम्मान के हगदार थे लेकिन अब किसी किसान के पास कितनी भी जमीन हो वो हगदार बन गया है किसानों को ये सम्मान केंदर सरकार अपने खजाने से दे रही है राजियों को तो सिर्फ पात्र किसानों की सूची बना कर पीम किसान पोर्टल पर लोड करनी है तो अब तक कितने राजियों के कितने किसानों के खाते में पहुंची है ये राशी राजियों का कैसा रहा रवया जारखन में अध्यतन भूमी रिकॉर्ट नहीं होने और असम में खाले और जमुकश्मीर में आधार की कम उपलब्धता का कैसा निकाला गया समाधान ऐसी ही तमाम सवालों पर क्रिशी और किसान कल्यान मंत्राले में संयुक्त सचिफ श्री विवेक अगरवाल से बात समबाद करेंगे वरिष्ट पत्रका श्री शिवाजी सरकार पी टी आई की विशेश समबादाता सुष्टरी लक्षमी देवी भाद्य क्रिशक समाज के अध्यक्षि डॉक्टर क्रश्णवेर चौधरी किसान नेता श्रीयोंकार थ्यागी और उत्तर प्रदेश से आई किसान आप सभी का दूरदाशन किसान पर स्वागत है बाद समबाद के शुरुबाद करें उससे पहले देखते हैं एक रिपोर्ट चौबीस वरवरी को जय जवान जय किसान के तीन उत्खोश के साथ प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने बाबा गोरकनात की तपो भूमी गोरकपुर में हजारों किसानों की मौझूदकी में प्रधान मंत्री सम्मान निधी का शुभारब किया था कुछ सरकारें अभी तक सोई हुई हैं अगर उन्होंने इस काम में लापरवाही की और किसानों के साथ खिलवाड किया तो किसानों का शाब और बद्धुआएं उनकी सत्ता भस्म कर देंगी मैं इन सरकारों को चेतावनी देता हूँ अगर आपने अपने राजिके किसानों के सुची समय पर नहीं पहुँचाई अगर वो इन लाप से बंचित रह गए तो इनकी शानों का साब इनकी बद्धुआएं आपकी राजिनीती को तहस नहस कर देगी अरे आप भी रोधी दल की सरकार हो सकती हो लेकिन महरबानी करके किसान तो हमारे देश का है उसके साथ राजिनीती क्यों करते हो क्यों उसके साथ खिलवार करते हो जिन राजियों में संभावित लाभारतियों के 4 फीसदी को भी अभी तक किसान सम्मान निधी नहीं मिली उनमें 36 कड, करनाटक, राजस्थान, मध्य प्रदेश, चंडीगड, दिल्ली और पश्चिम बंगाल शामिल है बिहार में भी केवल 1.48 फीसदी पात्र किसानों को ही सम्मान निधी मिली है पर उसकी वजह पात्र किसानों का नई तरीके से सर्वे कराना बताया जा रहा है दिल्ली, अरुणाचल, लक्षुदीप, मेघाले, सिक्किम और पश्चिम बंगाल में किसी भी किसान को सम्मान निधी नहीं मिली है पश्चिम बंगाल इस योजना में शामिल होने को अभी भी तैयार नहीं है जिन राजियों और केंदर शाशित शेत्रों में पात्र किसानों के 50 फीसदी से भी अधिक को सम्मान निधी मिल चुकी है वो हैं पंजाब, अंडवान निकोबार, हर्याना, गुजरात, नागलेंड, हिमाजल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्राखंड और असम जिन राजियों और केंदर शाशित शेत्रों में पात्र किसानों के 25 फीसदी से ज्यादा पर 50 फीसदी से कम को सम्मान निधी मिल चुकी है वो हैं दादर नागर हवेली, आंधर प्रदेश, मिजोरम, जम्मु कश्मीर, तेलंगाना, तमिलनाडू, त्रिपुरा और दमन्दीव शेश राजियों में 25 फीसदी से भी कम पात्रों को किसान सम्मान निधी मिली है इस तरह एक दिसंबर 2018 से लागू इस योजना के तहट 2000 रुपई की पहली किष्ट 3,11,82,345 किसानों को मिल चुकी है अप्रेल से जुलाई 2019 के लिए जारी होने वाली दूसरी किष्ट अब तक 2,66,38,898 किसानों को मिल चुकी है तो ये रिपोर्ट आपने देखी और अब सबसे पहले चलते हैं किसानों के पास प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोदी की सरकार ने अपनी दूसरी पारी का पहला ही फैसला किसानों के लिए लिया है और अब दो हेक्टेर की जो सीमा है किसान सम्मान निधी के लिए वो हट गई है जानना चाहूंगी कि आप लोगों में इस फैसले से किस तरह की खुशी है अपने तालियों के साथ इस बात का इजहार कीजे कि इस फैसले से कैसी खुशी है आप में जानना तो जोरदार तालिया बजा दी है आपने और इस सबसे पहले हमें ये बताएं कि जो पहली किष्ट है वो आप में से किन-किन के खाते पे आ चुकी है हाथ खड़ा करके अपना बताएंगे कि किन-किन के खाते में आ चुकी है बहुत अच्छे और क्या कुछ लोग ऐसे भी है आप लोगों में जिनके पास दूसरी जो किष्ट है वो भी आ चुकी है चलिए तो यहाँ पे कई लोग है जिनके पास पहली और दूसरी किष्ट प पढ़ा दिया गया है और हम देख रहे हैं कि किस तरह से खुशी है तमाम किसानों में इंतजार बस इस बात का है कि कब से इसे लागू किया जाएगा जो प्रधान मंतरी किसान समान निधी का दायरा बढ़ाया गया है जी वो 31 माई को जो यूनियन कैबिनेट की बैठक अगले ही दिन एक जून से इसका दायरा बढ़ाने के आदेश जारी हो गये थे और सभी राज्यों को हमने बता दिया है कि अब जो किसान पहले समलित नहीं थे क्योंकि उनके पास दो हेक्टेर से जादा भूमी थी उनके नाम भी वो पोर्टल पे डाले और उनको भी अब इस जो चार महा का पीरिड है 1 अपरिल से 31 जुलाए का उसके 2000 रुपे उनको अस्तांतरित किया जाएंगे विवेक जी कुछ समय पहले इस बात की भी चर्चा हुए कि कई किसानों के खाते से सम्मान निधी के राशी वापस ले दी गई इसमें कितनी सचाई है जब हमने इस प्रक्रिया को शुरू किया क्योंकि एक फरवरी को माने प्रधान मंत्री जी ने इस योजना के शुरुआत करने का फैसला लिया कैबिनिट में और 24 फेबूरी को लांचिंग हुई तो 24 दिन में जब हमने जो पहले डेटा आया हमारे पास किसानों का उसको स्रूटनी करके हमने पैसा ट्रांसफर किया उसमें एक जो कमी रह गई शुरू में वो यह रही कि जिन किसानों का नाम जो राज्यों से आया उस में और जो उनका खाते का नंबर आया उस खाते में जो किसान का जो खाते के मालिक का नाम था उनमें जहां पे अंतर था वहां पे जब पैसा गया बैंक अकाउंट में तो वो पैसा credit नहीं हो पाया और credit हुआ तो debit हुआ वो हमने identify कर लिया पूरे देश में करीब हमने 6 प्रथम किष्ट हमने किसानों को दी और करीब 2 कोड़ 70 लाख किसानों को हमने दृतिय किष्ट दी और ये पूरे देश में केवल 1,19,000 ही ऐसी ट्रांजेक्शन थी जहां पर इस परकार का हमें सूचना मिली उनके सब की हमने सूची बना ली है और उनकी जो करेक्शन है उस ड टरय की नुए उससे सुधहरा जा रहा है कि प्रत्षान्र मंत रेंद्र चौबीस परवरी को गोरखपुर में कहा था किसानों के साथ खिलवार किया तो किसानों का शराप और। वद्धूान में उनकी सत्ता भस्म कर देगी और अब इसे देखते वे आप क्या कहना चाहेंगे? यहां पर अब तक लागू करने के लिए ही पश्चिम बंगाल की सरकार जो है राजनीती से प्रेडित होके जिस तरह से काम कर रही हर चीज में मुझे लगता है वो प्रैक्टिकल नहीं है और संसिबल भी नहीं है देखिए सामाने रूप से अगर हम किसी भी उससे मुद्धे कईिस सरकार बाकी की लड़ाई लगतेया है किसस्कि उस पर जदाए पैसे केंद्रे से मिलता है तो उसको और पैसे मिलता है यान की होना चाहिए तो इसको तो इसका स्वागत करना चाहिए तो इस तरह की चीज़ें जो है मुझे लगता है जो जूनता के भलाई के लिए किसानों की भलाई के लिए ज़ो चीज़े की जाती है उस पर मुझे लगता है किस प्रकार की राजनीती नहीं करनी चाहिए और पश्ची मंगाल की सरकार हर छोटी छोटी चीज़ों पर राजनीती करके रोकने का प्रयास करती है मुझे लगता है कि उसका कहीं न कहीं राजनीती खामयाजा भी उनको कहीं न कहीं मिल रहा है कृष्णवीज जी सरकार जो है वो किसानों को सालाना 87,000 करोड से ज्यादा देना चाहती है पर काफी राजियों में हमने देखा जैसे की चर्चा भी हो रही है कि उनकी तरफ से एक सुस्ती दिख रही है जो रवया है वो बहुत ही सुस्ता है ऐसे में किसान संगटनों की क्या भूमिका हो सकती है देखिए ये जो योजना है उसमें किसान की खतोनी, किसान का अधार कार्ड और किसान का बैंक खाते की डिडेली ये तीन चीजें एक साथ मिला कर और पटवारी इसको अपलोड करता है ये जो सिस्टम है हमारा वो वहीं से शुरू होता है और जो अभी कहा आगरवाल जी ने सही कहा कि वो दो करोड उनस्तर लाक लोगों में था ये करेक्षन जो हो जाएगा गलतिया होती है इतनी बड़ी योजना को आप ये देखिये के देश में पहली बार आजादी के पहली बार सीधे किसान के खाते में पैसे देने की शुरुवात की गई है लेकिन प्रदेश सरकारों का रवया पश्रिम बंगाल का जो अभी आपने कहा ही है साथ साथ आप ये देखिए कि राजस्थान मद्यप्रदेश का भी 36 गड़ का रवया भी नेगेटिव रहा और किसानों का रिकॉर्ड ही अपलोड नहीं किया तो किसानों को जो लाव मिलना चाहिए था जितनी जल्दी मि नहीं मिला तो उसका सबक भी सिखा दिया किसानों ने तत्काल ऐसा नहीं है सवाल ये है कि अगर केंदर सरकार अपनी तरफ से सीधे सीधे किसानों को साहता के लिए और साहता भी ऐसी कि पूरे देश को पहले साड़े बारा करोड की बात आई कि वह पहले दो हेक्टेर तक क रहा था उसके बाद अब उसे अनलिमिटिड इसलिये किया कि राजस्थान जैसे प्रदेश हैं आंधर प्रदेश और तमिलनाडू का एरिया है जहां बहुत बड़ी बड़ी होल्डिंग है लेकिन पैदावार नहीं होती राजस्थान में बिल्कुल रिगिस्तान है पैदा नहीं होता तो उस बात को देखते हुए प्रदान मंत्री जी ने पूरी तरह से हर किसान को दिया है खास तोर से छोटे किसान को सबसे ज़रूत है जी मेरा तो इसमें पहले भी आग्रह रहा था जब हम लोगों ने आग्रह किया कि ऐसा किसानों के लिए योजना शुरू की है और योजना की शुरूआत की तो हम ने तो तभी स्वागत किया और आज हम एक बार पुन्हे स्वागत करते हैं साथ साथ एक छोटा से सुझाओ के साथ के जो यह तो सम्मान ने धी है जो फर्टलाइजर सबसीडी का पैसा है जो मनरेगा का पैसा है और जो फूड की तो अभी हम नहीं कहते लेकिन फर्टलाइजर सबसीडी और मनरेगा के पैसे को अब किसानों के इसमें जोड देना चाहिए उससे होगा क्या कि उनकी साहता रासी अच्छे तरीके से उनको मिलेगी और उससे जो प्रधान मंत्री जी का सपना है कि दो हजार बाइस तक किस सीधा मत है कि जितना सबसीडी के जितने भी योजनाय सरकार की हैं उनका सीधा पैसा अगर किसान के या हित्गराही के बैंक अकाउंट में जाता है तो वो सबसे जादा फाइदे मन्द है क्योंकि उसका सीधा लाब हित्गराही को मिल जाता है गरीब आदमी को मिलता है किसा हावना नहीं रहती तो जैसे LPG सिलेंडर की सबसीडी सीधी अब खाते में जा रही है वैसे धीरे-धीरे सरकार DBT के माध्यम से direct benefit transfer के माध्यम से योजनाओं को सीधा इत्गराही तक नागरी तक पहुचाने की कोशिश कर रही है और क्रिशी मंत्राले में भी अब हम जो हमारे पास किसानों का डेटा आ रहा है क्योंकि अभी पूरे देश के किसानों का डेटा बैंक हमारे यहां बन जाएगा अगर साड़ की मन्षा भी यहां ओर दिशा नहीं है कुछ राजसरकार ने कापी तेजी दिखाई है तो कहिंपर सुस्ते नजर आ रही है तो कुल मिलाकर पि-म किसान की जो रफटार है उससे आप कितने संतोश है और आगे के लिए क्या लक्शे रखा है देखिए हमारा पहले दिन से ही लक्षे था कि हम सारे जो हमारे potential beneficiaries हैं उनको पूरी तरह से योजना से जोड़ें अब हमारा target साड़े चौदा करोड किसानों को इस योजना से जोड़ना है वह संख्या किसानों की संख्या सर्वे जो की भूजोत का सर्वे था वो किसानों का सर्वे नहीं था तो उससे उसमें अंतर आ रहा है और मेरा यह मानना है कि अगर हम हमें राजय सरकारें सहयोग करेंगी तो 31 जुलाई तक हमारा कम से कम कवरेज 10 क्रोड से उपर किसानों का होना चाहिए और एक बार हम 10 क्रोड का आंकड़ा पार कर लेंगे तो बहुत जल्दी ही हम 100% जो हमें फार्मर्स का इन्रोल्मेंट करना उस पर पहुंच जाएंगे और इसमें बहुत महत्पून बिंदू यह है कि जिस अवधी में नाम आ जाएगा किसान का पोर्टल पे उस अवधी का पैसा और उससे आगे की अवधी का पैसा मिलना है आज माननी मंत्री जी ने एक वीडियो पोर्टल पे नहीं आया तो इस दोजार उपे का नुकसान ही हो जाएगा वो किसान को पैसा मिल ही नहीं पाएगा जी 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 आपको क्या लगता है कि सरकार की तरफ से तो ये कोशिश हो रही है लेकिन क्या राज्य सरकारों की तरफ से जो रवय आप तक नजर आ रहा है उस से देखकर आपको कितनी उमीद है कि यह काम हो पाएगा जल से जल देखिए यह काम होगा जो रुकावट जरूर आती रहती है बहुत सारी वज़े से आती है क्योंकि हर स्टेट के मेकनिजम अलग है काम करने का तरीका अलग है और उनके यहां जो डाटा है जैसा कि जुछ के कोई राज्य इसमें कोई परक्रार करने में मुझे नहीं लगता है कि इसको पूरे पूरे लागू करने में बहुत ज्यादा समयलतबाद दूसरी चre कि अधिन के बारे में जो कुछ बाती होती है वो तो राजे सरकारों की उसमें रहा है अब केंदर इसको कर रही है इसलिए कई जगे जो है मुझे लगता है थोड़ा जानबूज के भी इसमें देरी की जा रही है पर उसके बावजूद अगर आप देखे जिस ने जल्दी सार के मामले में किसानों की संख्या भी कम नहीं है साड़े चौदर करोड है और जैसा अगरवाल साब बता रहे तो जादा भी हो सकता है तो यह सारी चीज़े जो है वो समस्याएं बहुत सारी है पर उसको जिस तरह से समाधान करने की कोशिश की कि उन इस ची तरूप से सरानी ह बिलकुल उनकरत आगे जी आप से जानना चाहूंगी किसान नेता के नाते किसानों के बीच किस तरह की एक तो किस तरह से उनका उनकी प्रतिक्रिया है जो दो हिक्टेर वाली जो सीमा थी उसे हटाने के बाद दूसरी बाद जो यहाँ चर्चा चल रही है कि केंद्र सरकार क कि मंशा नेक है लेकिन इसके साथ ही रोड़े जो है वो राजय सरकारों के कररव से अटकाए जाते हैं इसको लेकर किसान कितना अविकत है दोसरा अब सब क्यूं जोड़ दिया इसमें भेदवाव भी खतम करD दिया जी तो इसके लिए भी धन्यवाद दूसरा यह है कि कुछ लोगों की नहीं आई है उसमें थोड़ा कारण रहा है अभी जो बीच में चर्चा भी आई किसी की फर्द में नाम कुछ है किसी के आधार में नाम कुछ है किसी के बैंक खाते में नाम अलग है किसी के बाबा के नाम जमीन है तो पोते का अधार काड़ लगा द अगर पूरा परचार हो है तो यह सम्मा निदी सब की चली जाएगी जी और इसे हमें किसानों को लाब भी हो रहा और दूसरा तो ही रहे किसानों को कृष्ण वेजी लेकिन उंकरत्यागी जी ने अभी जिन समस्याओं के बारे में बताया है आपको क्या लगता है कि क्या करने से इन समस्याओं से छुटकारा पाया जा सकता है और जादा से जादा किसानों को सम्मा निरी का लाब मिल पाएगा देखिए जो जमीन के रिकॉर्ड की बात है उसमें बात क्या है कि जमीन तो भुजुर्ग के नाम चलिया रही है उसके बाद उनके बेटे और पोते तक उसमें बटवारा कर लिया है इसका रास्ता एक ही मुझे समझ में आता है कि वो परिवार अपना सेटिल्मेंट करें और जैसे जैसे जिसके खाते में जितने जमीन जो जोत कर रहे हैं बुआई कर रहे हैं अपने खेती कर रहे हैं वो अपने अपने नाम पर उसको चड़पा लें दूसरी बात यह है कि आधार कार्ड में अगर कोई गलती है उसे ठीक करा लें तीसरी बात यह है कि बैंक अकाउं और एक मेरा सुझाव है कि इसके लिए हमें भी सब लोगों को प्रशाशनिक अधिकारियों को भी ग्रामी नस्तर पर ब्लॉक अस्तर पर वर्क्शॉप और्गनाईज करनी पड़ेंगी जानकारी लगभग सभी को है लेकिन ये छोटी-छोटी चीजों की जानकारी के लिए औ और जितना उनके बीच में जाके हम छोट-छोटी बैठक आयजित करेंगे उनको बताएंगे चुके चुनाव से पहले शुरूर केरी गई थी इतनी बड़ी योजना मैं एक बात दावे के साथ कह सकता हूँ को देश में पहली बार ट्रांस्पिरेंसी के साथ 100% ट्रांस्प तो इतनी बड़ी शुरूरात करना इतने कम टाइम में शुरूरात करना और उसको रिजल्ट ओरियंटिट देना बड़ी बात यह है कि हमारे जो अधिकारी है उन्होंने भी रात दिन एक काम करके और प्रधान मंत्री बिल्कुल लासांथ काम नहीं है बहुत दूरू काम है और जो कठनाईयों का समाधान इस योजना का हुआ है जैसे जारखंड की समस्या का समाधान हुआ है असाम जम्मू किश्मीर और मगालय में चुकि अधार काड की संख्या कम थी उसका समाधान हुआ है और जो डाइनमिक निरने करने की शमता सरकार में है मेरा मानना है कि इस तरह से हमने इसको शुरू किया अब हम बहुत तेजी से इसको पूरे देश में सभी किसानों तक जल्दी से ले जा पाएंगे जी बिल्कुन चलिए इसके साथ यहां पर उप्पेंग छोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा वाद समवाद अब सभी किसान मुवेश्यों की मुश्किलों का क्या है हल? कहां से लाएं बीज? कितनी लगेगी खाथ? किसानों के हर फोन का विशेशक्यत देंगे जवाब देखिए हेलो किसान लाइफ सुमबार से शुक्रवार शाम छे बजे ब्रेक के बाद और दाशन किसान पर आपका फिर से स्वागत है अब सभी किसानों को सम्मान ने थी इस पर वाद समवाद का दूसरा दौड शुरू करने से पहले आएए देखते हैं एक और रिपोर्ट देश में करीब 15 करोड 11 लाख जोद हैं सरकार का मानना है कि इसमें से करीब 61 लाख किसान ऐसे हैं जो पातरता के दाइरे मुन नहीं आते इसलिए 14.5 करोड किसान सम्मान निधी के लाभारती होने जाहिए जब तक 2 हेक्टेर की जोद सीमा थी इनकी संख्या साड़े 12 करोड थी सम्मान निधी पाने के लिए किसानों को अपने खाते आधार से जोडने होंगे पातर किसानों की सूची राज्य सरकारों को बीम किसान पोर्टल पर लोड करनी है लोड करते ही राशी केंदर से संबंदित राज्य के नोडल बैंक में डाल दी जाती है हर राज्य के लिए एक एक बैंक को नोडल बैंक बनाया गया है उस नोडल बैंक से राशी किसानों के खाते में अंतरित कर दी जाती है अगर किनी किसानों को सम्मान निधी मिलने में कोई परिशानी हो रही है तो उनके लिए केंदर, राज़े और जीला स्तर शिकायत निभतान व्यवस्था है ताकि किसान वहां से नयाय पासके केंदर सरकार के स्तर पर कैविनिट सचिव इस समीति के प्रमुख है खास बात ये है कि कुछ किसान ऐसे भी है जिनके खाते में किसान समान निथी के राशी पहुँच गई पर वो उसे नेना नहीं चाहते उन्होंने सरकार को स्वेच्छा से ये राशी चेक के जरिये वापस भी कर दी है तो रिपोर्ट आपने देखी आईए बाचीत को आगे बढ़ाते हैं और विवेग जी पीम किसान का जो दायरा है उसे बढ़ा का जूत की सीमा हटाने के पीछे क्या लगता है इसकी क्या खास बज़ा रही है जैसे सांसर्च जी बता रहे थे पूरू में भी इसमें सबसे बड़ी बात ऑथ थी कि बहुत सारे किसान ऐसे हैं जिनकी भूजोत तो बड़ी हैं वह ऐसे इसे संपन्धता उसमें नहीं है क्योंकि वहाँ पे फसल कम होती है रहेन फैर एंडियाज में हैं यह यहां पहाड जमीन तो नाम पे जादा है पर फसल उसमें नहीं है तो वो सब इसमें कवरेज उसका जरूरी था और इसमें चूंकि exclusion criteria पहले से ही है अगर कोई income tax देता है या कोई सरकारी नौकरी में है या किसी को pension मिलती है जो 10,000 रुपे महीने से जादा है तो जो संपन थे और जिनकी आमदनी खेती के इलावा थी वो तो पहले से जादा का किसाना जी विविक जी जैसे की ब्रेक पर जाने से पहले आपने कुछ राजियों का जिक्र किया कि उसके समस्याओं का समाधान निकाला गया हम चाहेंगे कि आप संक्षेप में हमें बताएं जैसे जहां पर अधियतन जो भूमी लैंड रिकॉर्ड जो होता है उसकी एक कमी थी कई राजजे थे पूर्वोतर के जहां पर आधार काड की संख्या गम थी इन जगहों के लिए क्या समाधान निकाले गया है जो आधार काड का जारी करने की प्रक्रिया है गुछ राज्यों में कानूनी अडचन की वज़य से नहीं हो पा रही है जैसे असा मंतरी किसान सम्मान निधी का लाब नहीं मिल पाता इसी तरह जम्मु कश्मीर की सिती है मेगालिया की सिती है तो इन तीनों राजियों के लिए विचार किया गया और यह तै किया गया कि 31 मार्च 2020 तक का समय इन राजियों को दिया जाए और तब तक जो अन्य आइडेंटिटी के पेपर्स हैं उनके उनको अधार मानते हुए हमें लाब इस योजना का किसानों को देना चाहिए तो वो तै हुआ उसी तरह जारखंड में एक अलग तरह की समस्या थी जारखंड में अजादी के पूर्व का संथल परगना टेनेंसी आक्ट और चोटा नाकपु टेनेंसी आर्ट है इसमें भूमी के ट्रांसफर पे रोक है बहुत सारी बंदिशें हैं उन बंदिशों की वजह से वहां पे सन 1932 के बाद से लैंड रिकॉर्ड का अपडेशन नहीं हो पाया है तो जमीन का नाम तो किसी बुजूर्ग के नाम है जो अभी लोग जोद रहे हैं उनका अपडेशन नहीं है उनको मालूम है कि वह फलाँ बुजूर्ग के उसमें हैं हिस्से में हैं खाते का नंबर है उसमें खतिहान का नंबर है जी सन 32 की एंट्री है पर जो लोग आज जोद कर रहे हैं उनको हम प्रधान मंतरी किसान सम्मान नीदी का लाब नहीं दे पा रहे तो यह तै हुआ कि कमेटी बनाई जाए जो मानिये कृशी मंतरी जी के अध्यक्षता में होगी केंद्री कृशी मंतरी जी के उसमें मुख्य मंतरी जहारखंड भी सदस्से रहें इस कमेटी की बैठक हुई बैठक में अभी तीन दिन पहली निरने हो गया कि जो लोग वास् किसानों को तद्धान मंतरी किसान सम्मान निधी का लाब दिया जाएगा चली आगे बढ़ते हैं और अब पैनलिस्टों के पास पी-म किसान के CEO से सीधे सवाल पूछने का मौका होगा सबसे पहले क्रिश्मभी चौधरी जी अगर कोई सवाल पूछना चाहते हैं या कोई स चाही के संसा वो भी नहीं के लिए है तो आपकी क्या रहा है यदि इसको combine करके सभी किसानों को क्योंकि मेरा ही मानना के छोटे और गरीब किसान जो उनको जड़ा मदद मिल जाएगी और सभी पानि जाएगी तो अगर इसको combine करके इस Пैसे को जोड़ के इसकी हम बढ़ा दें धनराशी को तो आपका क्या मानना उसका ज़्यादा अच्छा रिजल्टा आएगा मेरा ही मानना है किसान उसे ज़्यादा लाभानुईत होंगे और सीधे सीधे होंगे क्योंकि उसमें कहीं कोई किसान के नाम के साथ उसका खाता नंबर भी जोड़ देंगे ताकि पूरा क्लियर हो जाए कि यह किसान है उसकी यह इतनी भूमी है और इवन जो GIS मैप है सैटलाइट इमिजरी से हम उस खेत को भी उससे कनेक्ट कर देंगे तो यह पता रहेगा कि उसकी भूजोत कितनी है और इतनी भी सरकार की सब्सडी की योजना है वो सीधे खाते में किसान के खाते में जा सकती है तो मेरा यह मानना है कि धीरे-धीरे करके अब आगे आने वाले समय में जो योजना का लाब किसी और को मिल जाता है वो सीधा बैनिफिशरी को जाए उस और उस दिशा में बहुत त benefit transfer का portal है भारत सरकार का PFMS का वो बड़े सशक तरीके से इस काम को आगे बढ़ाने में लगा हुआ है मेरा इसमें इसलिए सुझाओ था कि इस देश में बहुत सारे किसान ऐसे हैं जो chemical fertilizer का use नहीं करते और वो छोटे किसान हैं उनकी आर्थी किस्तिती बहुत कमजोर है और उनको अगर हम compost की तरफ ले जाएं organic जो हमारा पुराना था उस system के लिए उनको अगर support cash benefit ज़्यादा मिल जाएगा तो मेरा ये सुझाओ इसलिए है कि सभी में बराबर बढ़ना जाएगा ऐसा ना हो कि फिर हम इसे जोड़ दें कि जो खाद खरीदेगा उसी को पैसा देंगे जैसा अलबेग जी ने कहा है कि उस पर काम चल रहा है लक्षमी जी आप भी कोई सवाल पूछना चाहेंगी इसके क्रियान में पो लेकर जो नौर्थ eस्ट के राज्जे हैं उनके लिए पेहले से ही वीचार कर लिया गया था कि इन राज्जे या जो रीकॉर्ड है साब यह उसके इसाब से किसानों का चेहन करना मुश्ै होगा तो कमैटी में मनिपूर का मनिपूर में कम्यूनिटी ओंड लैंड है और जिसके ऊपर किसान खेती करते हैं और उनका जो पट्टा है वहां के गाओं के मुखिया उनको देते हैं उस पर्टिक्लर जो ट्राइब है उसके मुखिया देते हैं तो हमने उस समय ववस्था बना ली थी कमेटी से हमने इतने भी हितकराही थे वह समलित हो गए जैसे आगर आप असाम का धारन ले तो साम में करीब 11 लाख किसानों को पहली किष्ट माटी गई दूसरी किष्ट जरूर थोड़ी डिले हुई बिकॉज उनके अधार नंबर का मसला था वह भी सॉल्व हो गया तो आज उनकी 11 लाख और जो किसानों की second installment है वो भी जा रही इसी तरह नागा लेंड में मनिपूर में मीजोराम में रुनाचल में इन सब राज्यों में किसानों को पैसा गया है और मेगाले और सिक्किम अब योजना में अपना डेटा दे रहे हैं तो उनको भी शीगरता से प्रधानमत्री किसा सबानमानेदी को लेकर वेवेक जैसे कुछ जानना चाहेंगे कई सवाल हैं एक तो सवाल यह है कि कई लोग यह पूछते रहते हैं कि जिन राज्यों में बहुत से बेनेफिट्स दिये जा रहे हैं कुछ बेनेफिट्स जो है योडिस्सा है तेलंगाना है और भी कई राज् है जो हमारा कार्य करने का मैंडेटे है वह यह हम अपना लाब किसानों को दे रहे हैं अगर राज्य की कोई योजना है जिसमें किसानों को लाब मिलरा है तो उतुरकत रूप से मिल रहा है तो यह उसका कोई प्री पूरबतर के राज्योड में ज्भूम कल्टिवेशन होता वो में ली रागालेंद में होता है तो नागालेंड का हमने बहुत गेहराई से अध्धन किया नागालेंड में दो तरह की भूमिया हैं जो ज्भूम कल्टी तो फिर दूसरी जमीन करते है फिर पलट के आ जाते हैं तो वो एक फिक्सट एरिया है जहां पर किसान आइडेंटीफाइड है जो किसानी में लगा हुआ है उनके नाम हमारे पास आ रहे हैं उनको हम benefit PM किसान का दे रहे हैं अंकर त्यागे जी आप क्या जानना चाहेंगे सब्सक्राइब कर दें, और दूसरा यह है कि इसमें बिचोला तो रहा नहीं बिच में, क्योंकि सिद्धा बैंक में खाते में जा रहा है, किसी को ढूड़ने की आउसकता नहीं, सब पर मोबाइल है, मैसी जा गया, बैंक से हैं, पर सम्मानी धी आ गी है, तो यह बहुत यह काम यह है, ठीक है, विवेग जी, किसानों से इस तरह की निविदन तो आती ही रहते होंगे, दो हेक्टेर से जादा बढ़ाया गया है, लेकिन 87,000 करोड से जादा वहन सरकार को करना पड़ेगा, और इस पर क्या आ आगया आप कहना चाहेंगे, देखें, जो योजना है उसकी शुरुआात हुई है, और उसका लाब मिलना शुरू हुआ है, आगे जाके इस योजना के और कितने आयाम बनेंगे, इसका कितना और लाब मिल सकेगा, वो समय के साथ तै होगा, पर ये बात बिलकुल सही है, जो त्यागी जी ने कही कि पहले जितनी भी योजना होती थी वह application अधारित होती थी कि जो हित्गराही है उसको आविदन देना पड़ता था और जब आविदन देता था फिर उसकी scrutiny होती थी और फिर उसको लाब मिलने की संभावना बनती थी इस योजना में सबसे बड़ी बात जो हुई यह था कि अब पटवारी या गाउं का अधि यह बहुत बड़ा चेंज है जो इस योजना में आया है और मेरे मानना है कि जो गती जिस गती से योजना लोकप्रिये हुई है उससे और भी बहुत सारे जो उसके अंसिलरी बेनिफिट्स हैं वो प्रशासन को भी मिलेंगे क्योंकि हमें आगे अनुभव पराप्त होगा कि इस्तमाल कर रहे उसके उपर कोई स्थडी छे मेने के बाद करेंगे क्या क्योंकि पता भी चले कि किसान किस तरह वो पैसे इस्तमाल कर रहे है इस योजना की जो मूल अवधारना है वो ही यह है कि जो पैसा किसान को जा रहा है वो उसका उप्योग अपनी मर्जी से कर सके उ तो खेती के उपयोग के लिए कर ले, अगर उस समय उसको बच्चे की फीज देनी है, तो उसके लिए करे, या कोई घरेलू आफशकता है, उसके लिए करे, पर हमारा मानना ये है कि जिस तरह का उसका साइकल ओफ पेमिंट है, चार-चार महीने हम दे रहे हैं, तो वो क्रॉप साइकल से भी मैच करता है, तो कहीं न कहीं, उसका सीधा लाब किसानी के काम में किसान को होगा, और जो उस समय ततकाली का अवशकता होती है, थोड़े-थोड़ी चीजों की, वो उससे पूरी होगी, मुझे बड़ी खुश हुए थोड़े दिन पहले एक न्यूस रिपोर् किसान की है, अगर मैं किसान हूँ, मेरे पास लाक रुपे साल की आमदनी है, और उस में मेरे 6,000 रुपे जुड़ गए, तो मेरे तो आमदनी 6-10% साल की भड़ गई, और उसका उपयोग किसी भी तरह से करूं, उसको लाब मिला है, विवेक जी ऐसा भी शुना गया है, कि क किसानों ने सम्मान निरी की राशी वसे वापस भी घिया है एहा RJ pac business था उसने फिर बताये की मैं रिवाज के सेवा में हूँ एसका पैसा वापस जमा हुआ पर यह बहुत कम संख्या ही ही हमारे सामने आई और जब यह आई दो हमने राज्यों कि जो exclusion criteria है उसको ध्यान से चेक करके किसानों के नाम दें ताकि ऐसी समस्या ना आए तो कि जैसे मैंने पहले बता थे कि दो समस्या हमें आ रही थी एक समस्या ये थी कि नाम का mismatch हो रहा था और दूसरा ये था कि अगर exclusion criteria का ठीक से पालन नहीं हुआ तो उसमें गलती की संभावना थी इसलिए फिर हमने कहा कि अब पंचायतों में जो हित्गराहियों की सूची है उसको publish करें उसमें उसमें प्रदर्शित करें और अबर कोई ऐसा नाम आता है तो पंचायत में और ग्राम सब्व में पता चल जाता है कि ये वापस क्या है उनके मानदारी के लिए भी उन्हें बढ़ाए देने चाहिए शिवाजी सरकाजी आप इसमें को जोड़ना चाहिए है ये जो आपने कहा है सबसे बड़ी अच्छा है इसमें कि गाओं में जो है किसान के पास बहुत कुछ होता है खाने के लिए होता है पर उ करा ने जाकी महसुस किया कि गाओं कि जो बच्चे है का आत्मे सम्मान होता हैं कि आपकी इसने हीवि긴े दे पाते हैं मैं आप से सिर्फ लेक सारा काम कर रहे हैं इस से मुझे एक चीज लगता है कि extrem रदी जवस्ता के की मैं अर बहुत सारी की खपत ही कर रेए इदर कुछ बड़ी जरूर है पर कुछ कहीं नहीं स्टेगनेंट है तो मैं चाहूंगा कि एक स्टडी जो है आप जरूर करा हैं मेरे खाल में भी नहीं पांच से मैने बाद कि इसका कितना असर जो है अर्थवाबस्था को गती देने के लिए हो रही है लोगों की पर्चेजि और दूसरी किष्ट एक करोड़ साड़े आठ लाग किसानों को भी पचाजार किसान भी वो थे जिनके अधार नंबर की समय समस्या थी तो आप ये मानिये कि सवा दो करोड़ किष्टें यानि के साड़े चार हजार करोड़ रुपया सिरफ उत्तर प्रदेश को पिछले दो साड़ चार महिने में अगर किसी प्रदेश में पांच थार रुपया साल भर में 20,000 कροड़ रुपया केंले उत्तर प्रदेश को जाता है इसी प्रकार अन्ये राज्यों की सित्थी भी है तो ऑटोमैटिकली जो एक रुपया दस रुपया में कर्वर्ट होता है ब्रूड़ को आगे बढ़ाता है तो इसका बहुत बड़ा असर आपको देखने में आएगा और इसका गाउं में भी जब तीन-चार किष्टें चली जाएंगी तो इसका बड़ा असर होगा दूसरी बात यह होगी कि जब मुझे मालूम है कि मुझे हर साल 6,000 रुपे आना है तो मैं बड साल 6,000 बाता यह है तो बहुत चोट चोटा सा सवाल कि अगर कोई किसान में दो है को इसमीन प्रका हुए तो इस साल Kis was और तूहार का मालिका ना हक नहीं जाता जो मालिक है भूमी का अगर उसने गिरवी नहीं रुखी होयाar तो मालिक दो पयसा मिलेगा उससे उसका ह resignon अगर बेज नहीं दी है उसने दो फर्वरी एक फर्वरी 2019 से पहले तो ही समझे है अगर उसके नाम पे है तो उसको पैसा में देए चलिए से कई ही सवाल होंगे सभी लोगों के मन में यहां पे जो किसान मौझूद है उनके मन में भी किस तरह की सवाल है आगे हम जानेंगे लेकिन फिलाल बक्त हो गया है एक छोटे से ब्रेक का ब्रेक के बाद भी जारी रहेगा वाद समबाद अब सभी किसानों को सम्मान निधी आप बने रहें तूर्दाशन किसान पर पचास साल से लगातार प्रिशी दर्शन है आपके साथ खेती की नई तक्निकों से लेकर किसानों की हर समस्या का हल जारी है प्रिशी दर्शन का ये सफर किसान चैनल के साथ सोंबार से शुक्रवाद शाम पांच बच कर 30 मिनट पर ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है अब सभी किसानों को सम्मान निधी इस पर हम कर रहे है बाद समबाद मोधी सरकार ने अपना दूसरा कारेकाल शुरू करते ही किसानों के लिए एक बहुत बड़ा फैसला लिया है और किसान सम्मान निधी से 2 हेक्टेर की सीमा को हटा दिया है और अब सभी किसानों को यानि की 14.5 करोड किसानों को मिलेगा किसान सम्मान निधी और इस पर किसानों के मन में किस तरह की प्रतिक्रिया है और किस तरह की सवाल है इस पर हम आते हैं, बात करते हैं यहाँ पर मौजूद किसानों से, बताएं किस तरह की खुशी है आपके मन में इस फैसले के बाद? इसके लिए हम परदान मंतरी जी का धन्यवाद करते हैं, बहुत खुश हैं, सभी छोटे बड़े किसान इनोंने इस में ले लिए हैं, हम खुश हैं इस से, और ऐसे ही आज दस परसेंट का आ रहे हैं, परदान मंतरी को जी हम धन्यावाद करते हैं, हमारे गाम में लगबक चार सो किसाने चोटे बड़े जी, उनके दोके ही पैसे आए हैं, बाके काग जो में भी सबकी मिश्टेक नहीं हो सकते, ये पटवारी के भी कुछ लापरवाई है, मानलिया जी, परदान मंतरी के भी पान के यह पोँच गगे, पान साथ का नाम दया, बाकी वे राएंगे, तो इस सारे की मिस्टेक भी निकाग गाग जो में दो फी ये खाट तो में हो सकती। तो किया वज़ा हो सकते हैं कि सभी किसानों के खाते में नहीं आए हैं पैसे। उत्तर प्रदेश में हमें जो हमारा एस्टीमेट है वो धाई करोड किसानों का है और अभी करीब एक करोड नौला किसानों के नाम ही वेरिफा होके उनके पैसे ट्रांसफर हुए हैं तो इसका मतलब अभी भी करीब एक करोड तीस लाग एक करोड पैंतिस लाग किसानों के न नाम आने बाकी हैं, तो जो मुद्दा इन्हों ने उठाया, उसके लिए हमने राज्यों से बात किये, खासकर युक्तर प्रदेश से बात की है, और मुझे बताया गया कि वहां के प्रशासन ने अभी एक कैमपेन शुरू की है, बहुत जल्दी ही वो सारे नाम लेके और वो हमें डेटेल भेजेंगे, करीब पचास लाग रिकॉर्ड ऐसे भी हैं, जो उन्होंने भेजे थे हमारे पास, जिसमें तूटियां थी, वो उनको वापिस किये गए हैं, वो भी उनको ठीक करके भेजेंगे तो जितने भी किसान चूटे हुए हैं, अब तो क्योंकि रखबे का जो बंदिश था वो भी खतम हो गया है, तो उन सब के नाम आएंगे और उनका भुक्तान होगा जिन किसानों की खाते में भी तूटियां पाई गई और वो तूटि ठीक होने के बाद, 31st जुलाई के बाद, अगर आपके रेकॉर्ड में जाता है, तो उसको पिछले पैसे का बेनिफिट मिल सकता है या नहीं? जिसका नाम एक बार आगया पोर्टल पे, अगर वो तूटि रह भी गई, तो भी उसका नाम पोर्टल के आने से ही उसकी eligibility हो गई, तो जैसे गर 31st मार्च से पहले नाम आगया पोर्टल पे, उसमें कोई खाते में गलती थी या कोई कमी थी, वो ठीक करके देंगे, तो उसक जो खते में पती-पत्नी दुन्नों के नाम जमीन है, अलग-अलग रह रही है, तो ने दुन्नों को पैसे मिलने चाहिए, तो तो अलग-अलग परिवार हो गया है, अगर वो अभी तक शादी के बंधन में बंधे हुए है, तो वो एक ही परिवार माले गाए है, तो एक ही को. अगर वो किसी सर्विस में आदमी का पैसा जा रहा है, तो किसान का भी पैसा सम्माने दी हो जोना करलाब ले रहा है, इस पर विश्यस का जान दिया है. जिसमें जितने भी लोग सर्विस में हैं, सरकारी नौकरियों में हैं, उनके सर्विस रिकॉर्ड और सैलरी की डिटेल ऑनलाइन अवेदबल है, उनके डेटा बेस बने हुआ है, डेटा बैंक बने हुआ है. तो जो केंद्रिय शासन के मुलाजमों का डेटा बैंक है, और जो राज़ शासन के मुलाजमों का डेटा बैंक है, उसको अब हम अपने डेटा बैंक से मैच कर लेंगे. तो अगर किसी के साथ ये हुआ है कि उसकी वो सेवा में है और उसको पैसा मिला है तो उसका बड़ा असान है उसके वेतन से पैसा कटके वापिस आ जाएगा अगर वो अपनी मर्जी से नहीं देगा तो पर हमने फिर भी कोशिश ये की है कि अगर इस तरह के नाम गाउंस जाएं तो जादा अच्छा है जैसे मैंने पहले भी कहा था हमने बड़े डिटेल निर्देश दिये हैं कि जो गाउं की ग्राम सभा और ग्राम पंचायत हैं उसमें नामों को परदर्शित कर दें कि जिनको पैसा मिला है ताकि अगर उसमें से कोई गलत नाम आ गया है तो व वो नहीं चिपका जा रहे हैं तो क्या किसान खुद भी कहीं जाकर शिकायत कर सकता है मेरा सुझाव है कि जब तक हम पटवारी को रेस्पॉंसिबल नहीं फिक्स करेंगे और उसके खिलाफ कोछ पनिश्मेंट नहीं जोड़ेंगे इंडक नहीं करेंगे तब तक वो सुधा करने तो कि पुरी तरह सहमत हूं कि पटवारी अपनी मनमर्जी से करता है एक जगे जाके बैठता है और उसी परिवार से बैठ के जैसा हो कह देते हैं वैसा हो करता है इस में शिकायतe आई है लेकिन डेस के सभी किसान भाइयों से भी एक निवेदन है कि जैसा व्योग जी बेनिफिशरी हैं उनकी लिस्ट ग्राम पंचायत के बाहर लगा देनी चाहिए और अगर उसमें कोई गलती है या किसानों को ऐसे भी बहुत सारे मामले आए हैं कि किसान परिशान है जा रहे हैं घुमते हैं पटवारी सुनने को तयार नहीं है क्योंकि पटवारी ऐसे अंकुष तंत्र को अंकुष लगाना पड़ेगा और जब हम पटवारी पर अंकुष लगा देंगे उसको लाइबलिटी फिक्स कर देंगे वो सुधर जाएगा आपके बाद से सभी किसानों ने भी यहां पर अपना रजामंदी जायर किया है अगे बढ़ते कुछ और सवाल या सुझाव देना चाहें तो दे सकते हैं जी बताए अजी इस किसान ने दी कि साथ साथ मैं पैमेंट ने दी को और खुलवा हूँ गन्ने का पैमेंट ने मिल रहा है छेजार रुपे ब्याज मैं चले जाए ना किसान के हम उम्मीद करते हैं कि आपके यह मांग भी सही जगह तक पहुंचेगी चले तो बहुत सारी किसान यहां पर जो मौझूद हैं स्टूडियो में उनसे तो हमने जाना कि उनके क्या क्या सवाल है उनकार त्यागी जी आपसे भी मैं जाना चाहूंगी आपके क्शेतर के किसानों से जुड़ी अगर किसी तरह की समस्या आ रही हो या फिर और अगर इसके क्रियानवन को लेकर जानकारी चाहते हैं तो आप सवाल पूच सकते हैं त्याजिवाल साथ से मेरे यह कहना था कि एक सरकार को चिटि चली जाए कि इस तरह की सूचना आ रही है कि पटवारी घटवड़ कर रहा है चली एक और टिपणी लेलू में शिवाजी सरकार जी आपसे कि जो बात हो रही है या कई किसान जो ये सवाल उठाते हैं कि बहुत नगण्य है ये राशी लेकिन जिस तरह की बात हुई है कि जब 87,000 करोड से जादा रुपए ग्रामिन अर्थ विवस्ता में जाएगा तो जाहिर है उसके परिणाम जरूर नजर आएंगे मैं चाहूंगे इस पर जरा जोर दें आप और अगर कुछ और आप बताना चाहें या सुझाव देना चाहें ताकि किसानों को लाब हो इस किसान सम्मान ने दी से इस पर अगर कुछ आपने जो कहा राशी वैसे देखा जाए तो बहुत बड़ी नहीं है पर अगर सारा मिला किसानों की बहुत बड़ी राशी है और मुझे लगता है कि सरकार ने जो हिम्मत करके 87,000 क्रोर रुपए जो है अपने खजाने से निकालने की कोशिश की और दे रहे हैं यह अपने आप में बड़ी चीज है क्योंकि देखिए इस देश की अर्थव्यवस्था जो है ठीक ठ समस्यान पे पहुचआ रहे हैं जिससे कि यह पने कुछ खर्चे को निपटा सकते जिसे हम पहले भी कहा कि हाँच में नगऩर करसके उसके रोक नहीं हो क्या कर रहे है को इसको पूछने नहीं जा रहे है यह उनके आममदन ही है और खुद उस खेर कर सकते हैं ... इस तरह की चीजों की एक शुरुवात हुई है और ये शुरुवात जो है मेरे ख्याल में इतने सालों बाद जो है किसान हर बग चाते रहे हैं कि उनके पास कुछ आमदनी जरूर हो और वो आमदनी की शुरुवात है दूसरी एक चीज जो है मुझे लगता है सरकार को जैसे कोई बेनिफिट दे सकती है नी कि चीज तो सभी योजनाओं में सुधार की वजयाईश भी रहती है और जैसे कि आपने बताया है कि बहुती अच्छा कदम ये उठाया गया है तो किसान संबान निधी सभी किसानों को मिलना सबका साथ सबका विकास और सबका हर साल 87,000 करोड रुपे से ज्यादा किसानों के खाते में जाने का मतलब किसानों के लिए तो रोज मर्रा की जरुरतों को पूरा करना है ही इसे ग्रामीन अर्थ विवस्था में भी नव प्रान आएंगे विश्वास है कि राजस सरकारे इस काम में तेजे लाएंगी समय का भाव आज के वाद समवाद को यहीं वीराम देने के लिए कह रहा है तो आज बस इतना ही कारिक्रब में भाग लेने वाले सभी अतितियों का बहुत-बहुत आभा़र मिलते हैं अगले सप्ता इसी समय करने किसी नए विशे पर बात समबाद तब तक के लिए बने रहे दोड़ाशन के सामकर नमस्कार कर नमस्कार झाल झाल